कडाके के ठंड और घने अंधेरे के बीच बीते देर राद भारत के उतरी छोड की रक्षा में अभेद्य सुरक्षा कवच की तरह सीना ताने खड़े कारगिल की पहाडिया उस वक्त थर्राऊ थी जब वायू सेरा के विशाल C-130J सुपर हर्क्यूलस विमान ने यहां सफलता पूरवक सुरक्षित लैंडिंग की इस दवरान वायू सेना के कमांडोस को भी सुपर हर्क्यूलस विमान में बिठा कर कारगिल भेजा गया यह कमांडोस की ट्रेनिंग का भी हिस्सा था कि कैसे आपात इस सिती में उनकी जल से जल्द मोर्चे पर तैनाती की जा सकती है इस ठैरतंगेज वीडियो को भारतिय वायू सेना ने सोशल मीडिया प्लाटफॉर्म एक्सपर्ट शेयर करते हुए लिखा पहली बार वायू सेना के C-130J एयरक्राफ्ट ने कारगिल एयर स्ट्रिप पर रात के समय लैंडिंग की है इस अभ्यास के दौरान टेरन मास्किंग का काम करते हुए गरुण कमांडों को भी तैनात किया गया यहां आपको जानकारी के लिए बता दे कि टेरन मास्किंग एक सैन्य रणीती है जिसका इस्तिमाल दुश्मन के रडार से बचने के लिए पहाडों पहाडियों जंगलों जैसे प्राकृतिक चीजों का इस्तिमाल कि ना होता है बात करें C-130J सुपर हर्क्यूलिस विमान की तो इसे उडाने के लिए कम से कम तीन क्रू मेंबर्स की जरूरत है जिसमें दो पाइलट और एक लोड मास्टर होता है विमान में 19 तंद सामान को लोड कर एक जगा से दूसरी जगा ले जाया जा सकता है ये चार रो पाइल्स रॉयस एई 2100D3 टर्बो प्रॉप इंजिन के जरिये चलता है अगर इसकी रफ्तार की बात की जाए तो ये विमान एक घंटे में 644 किलो मीटर का सफर तै कर सकता है ये बिना तैयार रनवे से छोटी उडान भरने और लैंडिंग में भी सक्षम है गौरतलब है कि कारगिल चारो ओर से पहाडों से घिरा हुआ है ऐसे में यहाँ पर लैंडिंग करना काफी चनौती पूर हो जाता है सर्दियों के समय होने वाली भारी बर्फबारी तो लैंडिंग को और भी ज्यादा मुश्किल बना देती है उपर से रात के वक्त बर्फबारी के बीच व भार्तिय सुरक्षा के लिहाज से भी बेहत समवेदन शील माना जाता है और यहाँ भार्तिय वायुसेना और थलसेना अपनी तैनाती आए दिन बढ़ाती रहती है ऐसे में वायुसेना द्वारा पहली बार रात के घुपंदेरे में कारगिल की हवाई पट्टी पर C-130J हरक विमान की सुरक्षित लैंडिंग कराना एयर फोर्स के लिए एतिहासी कुपलब धी माना जा रहा है फिलाल इस खबर में बस अतना ही भार्तिय सुरक्षा तंत्र से जुड़ी तमाम लेटेस्ट अपडेट्स और देश-दुनिया की बाकी खबरों के लिए सबस्क्राइब क और बेल आइकन दबाए ताकि चानल से जुड़ी सारी लेटेस्ट अपडेट्स आप तक वक्त से पहुँच पाई झाल